प्रशासनिक अधिकारियों की टीम ने मनासा के 3 गांवों में छापा मारकर कार्रवाई की, जहां उजाला नील मिलाकर सफेद मावा बनाया जा रहा था। मनासा क्षेत्र में बिना पंजीयन के मावा तैयार कर बाहर भेजने की शिकायत मिलने पर कलेक्टर के निर्देश पर मनासा एसडीएम के नेतृत्व में प्रशासनिक टीम ने एक साथ 3 गांवों में दबिश दी, जहां एक ही परिवार के लोग अलग-अलग मावा तैयार कर रहे थे। पूछताछ में संचालक ने बताया कि मावा सफेद बनाने के लिए दूध में उजाला नील की 2 बूंद डालते थे। टीम ने मावा व दूध के सैंपल लेकर जांच के लिए भेजे। मनासा एसडीएम मनीष जैन ने बताया कि शिकायत मिली थी कि कुछ लोग बाहर से आकर यहां स्टीम बॉयलर पद्धति से मावा तैयार कर बाहर भेज रहे थे। खाद्य सुरक्षा अधिकारी संजीव कुमार मिश्रा, नायब तहसीलदार रश्मि धुर्वे, कुकड़ेश्वर टीआई संदीप तोमर व पुलिस बल के साथ मनासा तहसील के दैथल, कुंडला व कुंडवासा में दबिश दी। तीनों जगह एक ही परिवार के लोग मावा बना रहे थे। दूध आसपास के गांवों से खरीदकर स्टीम बॉयलर प्लांट से मावा तैयार कर रतलाम के रास्ते मुंबई भेजने की तैयारी कर रहे थे। यादव मावा भंडार के संचालक संदीप यादव की उपस्थिति में जांच की। इनके द्वारा न्यूनतम फैट वाला दूध खरीदकर मावा तैयार करते और 170 रुपए किलो बेचते थे। त्योहार के समय मांग अनुसार मावा 250 से 300 रुपए किलो कर देते थे। तीनों जगह से मावा तैयार कर कुंडला में पहुंचाते, जहां फ्रीजर में रखते थे। कुंडला स्थित यादव मावा भंडार से मावा व गाय भैंस के मिश्रित दूध के सैंपल लिए। संचालक के बाद खाद्य सुरक्षा एवं मानक अधिनियम का पंजीयन भी नहीं मिला। संचालक को पंजीयन करवाने तथा उजाला नील की मिलावट नहीं करने की हिदायत दी। खाद्य सुरक्षा अधिकारी मिश्रा ने बताया कि दोनों सैंपल भोपाल लैब भेजे गए हैं। मावा के सैंपल में उजाला नील की जांच करने का उल्लेख किया है। रिपोर्ट आने के बाद आगे की कार्रवाई की जाएगी।